कालू कौवे को कहीं से रोटी का एक टुकड़ा मिल जाता है। कालू कौवा एक जगह बैठा हुआ वो रोटी का टुकड़ा खा रहा था।
मैं पहले नदी से पानी पियाऊं और बाकी की रोटी वापिस आकर खाता हूँ।
ऐसा सोचकर कालू कौवा नदी से पानी पीने चला जाता है। कौवा नदी पर जाता है तो पीछे से छोटी चिड़िया अपने बेटे के साथ उस दिशा में आ जाती है। कुकू बेटा, ये रोटी का टुकड़ा कहाँ से आया होगा यहाँ? मम्मा, जरूर किसी का गिर गया होगा। मम्मा, क्या हम ये रोटी खा सकते हैं? फिर चिड़िया इधर उधर देखती है, वहाँ पास कोई भी ना था, इसलिए चिड़िया अपने बेटे से कहती है, हाँ बेटा, यहाँ तो कोई भी नहीं है, हम ये रोटी खा लेते हैं। मम्मा चिड़िया और उसका बेटा वो रोटी खाने लगते हैं। थोड़ी देर बाद कालू कौवा भी नदी से पानी पीकर आ जाता है।
चिड़िया, छोटी चिड़िया, ये तुमने क्या किया? तुमने मेरी रोटी खा ली।
क्या क्या ये रोटी आपकी थी?
तो और क्या तुम्हारी थी? तुमने मेरी रोटी क्यों खाई? मैं छोड़ूंगा नहीं तुम्हें।
कौवे भैया, मुझसे गलती हो गई, मुझे क्या मालूम था कि ये रोटी आपकी है।
मुझे मेरी रोटी वापस ला कर दो, वरना लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ।
नाना अंकल, मेरी मम्मा से लड़ाई ना करना, हम आपको रोटी ला देंगे। फिर मम्मा चिड़िया और उसका बेटा वहाँ से चले जाते हैं। वो दोनों माँ बेटा उदास होकर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं। बेटा, अब कौवा तो हमें छोड़ेगा नहीं, हम रोटी कहाँ से ला कर देंगे उस कालू कौवे को? मम्मा, हम इंसानों की बस्ती में जाते हैं, हो सकता है हमें वहाँ से रोटी मिल जाए। फिर वो दोनों माँ बेटा इंसानों की बस्ती की तरफ चले जाते हैं। किसान और उसकी पत्नी खेतों में काम कर रहे थे। चिड़िया और उसका बेटा वहाँ जाते हैं। माँ जी, क्या आपके पास कोई रोटी का टुकड़ा है? हाँ चिड़िया, मेरे पास रोटी है। मैं अपने पति के लिए अभी अभी घर से रोटी लेकर आई हूँ। माँ जी, हमने गलती से कालू कौवे की रोटी का टुकड़ा खा लिया है, अब वो हमसे लड़ाई कर रहा है। हाँ चिड़िया, बात तो ठीक है तुम्हारी, लड़ने से अच्छा है कि आप उसे उसकी रोटी ही लुटा दें। हमें मालूम नहीं था कि वो रोटी कालू कौवे की है। ले जाओ ये रोटी, आप ले जाओ। चिड़िया, क्या आपको जंगल में दाना नहीं मिल रहा? गर्मियों के मौसम में हमें दाने पानी की कोई चिंता नहीं होती, मगर ठंड का मौसम बहुत मुश्किल होता है। ऐसे मौसम में दाने का मिलना बहुत मुश्किल काम होता है। आप अपने दोस्तों के साथ कल से मेरे घर आ जाया करें, कल से मैं आप सबको दाना दे दिया करूंगी। ये सुनकर चिड़िया बहुत खुश होती है और रोटी लेकर वहाँ से चली जाती है। ये लो कौवे, अपनी रोटी ले लो।
कौवा रोटी देखकर हैरान हो जाता है।
ये तुम्हें कहाँ से मिली?
मैं तुम्हारी तरह चोरी करके नहीं लाई, बल्कि किसान की पत्नी से लेकर आई हूँ। और सुनो, कल से मैं अपने दोस्तों के साथ दाना लेने किसान के घर जाया करूँगी।
चिड़िया, फिर तो मैं भी जाऊंगा, मैं भी तुम्हारा दोस्त ही हूँ।
तुम अपनी रोटी खाओ। चलो कुकू बेटा, घर चलें। चिड़िया और उसका बेटा वहाँ से चले जाते हैं। फिर दूसरे दिन चिड़िया मिट्ठू के पास जाती है। मिट्ठू मिट्ठू, आज से हम सब किसान के घर दाना लेने जाया करेंगे।
सच चिड़िया, क्या आप सच कह रही हैं?
हाँ मिट्ठू, मगर कौवे को साथ नहीं लेकर जाना। फिर वो सब कबूतर के पास जाते हैं।
चिड़िया, क्या kalu kauwa नहीं साथ जाएगा?
नहीं कबूतर भैया, वो हमेशा लड़ाई करता है। कल भी उसने मेरे साथ रोटी के एक छोटे से टुकड़े के लिए बहुत लड़ाई की थी। फिर वो सब दोस्त किसान के घर जाते हैं। किसान की पत्नी ने अपने घर की छत पर उन सब के लिए तरह-तरह का अनाज बिखेर रखा था और मीठे फल भी थे। कालू कौवे ने कल तो रोटी खा ली थी, मगर आज वो सुबह से भूखा था। वो जहाँ भी दाना लेने जाता, हर तरफ बर्फ ही बर्फ थी।
मर गया, मैं तो भूख से मर गया।
उड़ता हुआ कबूतर वहाँ आता है।
दोस्त हो तो चिड़िया जैसा। कौवे, मालूम है आज चिड़िया की वजह से हमें तीन किस्म का अनाज मिला है और साथ मीठे फल भी। यार कबूतर, मेरा भी चिड़िया से दोस्ती करने को दिल कर रहा है, मगर चिड़िया है कि मुझसे बात ही नहीं कर रही। अगर दोस्त एक दूसरे की चीज खा ले तो ऐसे लड़ाई नहीं करते जैसे आपने की थी। मैं बहुत भूखा हूँ कबूतर, प्लीज चिड़िया से कहो कल मुझे भी साथ ले जाए। मुझे चिड़िया ने ही भेजा है। ये लो, ये फल वहाँ से चिड़िया तुम्हारे लिए लाई थी और कल सुबह सवेरे आ जाना। चिड़िया रानी ने कहा है कि कल से तुम भी हमारे साथ ही जाया करोगे।
ये सुनकर कौवा बहुत खुश होता है और फल खा लेता है। फिर दूसरे दिन kalu kauwa भी उनके साथ दाना खाने किसान के घर जाता है, मगर वो चिड़िया से बहुत शर्मिंदा था। कौवे, खा लो खा लो, मिल बांट कर खाने में ही मजा है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। जंगल में बढ़ती हुई ठंड के साथ-साथ कौवे और कौवी में लड़ाई भी बढ़ गई थी।
कालू, आज मैं तुम्हारे घोंसले में सोऊंगी। मेरे घोंसले में मुझे सारी रात ठंड लगती रहती है। ना ना, अपने घोंसले में ही रहो। मैंने बहुत मुश्किल से अपने घोंसले में सूखी घास लगाई है।
ऐसे सारे काम पापा पक्षी ही करते हैं। सबके घोंसले गर्म हैं और एक मैं ही हूँ कि ठंड में मर रही हूँ। मैं तो जा रही हूँ चिड़िया के घर, आज मैं वहाँ ही सो जाऊंगी।
जाओ जाओ, चिड़िया तुम्हें अपने घर में रखेगी तो फिर ही ना।
मगर गोरी कौवी ठंडी रात में अपने घर से निकलती है। वो चिड़िया के दरवाजे पर दस्तक देती है। गोरी, तुम इस समय?
चिड़िया बहन, आज की रात मुझे अपने घर में सो लेने दे, मेरी कालू से लड़ाई हो गई है।
गोरी बहन, मेरे पास दो ही घोंसले हैं, एक में मेरे बच्चे सोए हुए हैं और दूसरे में मैं।
चिड़िया बहन, अब अगर मैं वापस गई तो कालू मेरा बहुत मजाक उड़ाएगा, प्लीज आज की रात।
फिर चिड़िया अपने बच्चों को अपने साथ लिटा लेती है और वो घोंसला गोरी कौवी को दे देती है।
चिड़िया, ये घोंसला तो बहुत गर्म है, मजा ही आ गया तुम्हारे घोंसले में लेटने का।
इस घोंसले में मैंने गरम बिस्तर बिछाया हुआ है, मेरी माँ ने दिए थे मुझे गरम बिस्तर। फिर गोरी सो जाती है। वो रात गोरी कौवी बड़े आराम से सोती है। दोनों पति पत्नी दिन आवारा घूमने में गुजार देते हैं और जब रात होती है तो गोरी कौवी फिर से चिड़िया के घर जाती है।
चिड़िया चिड़िया, आज फिर मेरी कालू से लड़ाई हो गई है।
चिड़िया घर के अंदर से ही आवाज देती है, मगर आज मैं तुम्हें अपने घर में नहीं आने दूंगी। बच्चे बड़े हो गए हैं, मुझे बच्चों के साथ नींद नहीं आती, तुम जाओ यहाँ से। छोटी चिड़िया, बड़ी बातें करने लगी है तू, मुझे भी गोरी कहते हैं। गुस्से में गोरी वहाँ से चली जाती है।
<laughs> मैं ना कहता था, आज तो चिड़िया कभी भी तुम्हें नहीं रखेगी।
बड़ा आया, सो जा चुप करके। दूसरे दिन गोरी कौवी चिड़िया के घर के पास छुप कर बैठ जाती है। जब चिड़िया अपनी बेटी के साथ नदी पर पानी पीने जाती है तो गोरी कौवी खिड़की के रास्ते चिड़िया के घर में घुस जाती है और चिड़िया के दोनों घोंसलों में पानी गिरा देती है। अगर मुझे इन घोंसलों में नहीं सोने दोगी तो चिड़िया की बच्ची तुम भी नहीं सोओगी। गोरी वहां से भाग जाती है। रात को जब चिड़िया और उसके बच्चे घोंसले में लेटते हैं तो घोंसले गीले थे। मम्मा मम्मा, हमारा घोंसला गीला है, ये बहुत ठंडा है। मेरा घोंसला भी गीला है, हमारे घोंसलों में पानी किसने गिराया होगा?
मम्मा, कल रात आपने गोरी आंटी को घर में आने से मना किया था, ये काम जरूर गोरी आंटी ने ही किया होगा।
हाँ, ये काम जरूर उस गोरी की बच्ची का ही है, मगर मैं भी उसे सजा जरूर दूंगी। दूसरे दिन चिड़िया झाड़ियों वाले जंगल जाती है और वहाँ से एक ऐसी झाड़ी के पत्ते तोड़ती है जिनको छू लेने से शरीर पर खारिश शुरू हो जाती है। गुड़िया और कुकू, अब देखना वो गोरी ठंड की रात में भागती फिरेगी। चिड़िया वो पत्ते एक घोंसले में बिछा देती है। कुकू बेटा, जाओ और गोरी को बताओ कि आज वो हमारे घर में सो सकती है। <laughs> मम्मा मम्मा, गोरी आंटी का शरीर सुर्ख हो जाएगा इन पत्तों पर लेटकर। कुकू जल्दी से गोरी कौवी की तरफ जाता है।
आंटी आंटी, मम्मा ने भेजा है, मम्मा कहती हैं कि आज रात आप हमारे घर में सो जाएं।
तो फिर मान गई तुम्हारी मम्मा, मैं ना कहती थी, मुझे भी गोरी कहते हैं। गोरी कुकू के साथ जाती है। गोरी, घोंसलों में पानी गिराने की क्या जरूरत थी, ये तो तुम्हारा अपना ही घर है, जब जी चाहे आ जाया करो और इसी घोंसले में सो जाया करो।
चिड़िया, कल तुमने मेरी इंसल्ट की तो मुझे गुस्सा आ गया था।
फिर गोरी चिड़िया के घोंसले में लेट जाती है। चिड़िया के बच्चे गौर गौर से गोरी कौवी की तरफ देख रहे थे।
चिड़िया, ना जाने क्यों मेरे शरीर पर खारिश शुरू हो गई है।
ये सुनकर बच्चे हंसने लगते हैं। वन टू थ्री, झाड़ी के पत्तों का काम हुआ शुरू।
बचाओ चिड़िया, मुझे बचाओ, मेरे शरीर पर बहुत खारिश हो रही है।
गोरी कौवी इधर उधर उड़ती हुई घर से बाहर निकल जाती है। वो कभी इस पेड़ से टकराती तो कभी उस पेड़ से।
मर गई, मर गई, उस चिड़िया ने घोंसले में ना जाने क्या रखा हुआ था, हाय मर गई।
ठंडे पानी से नहाओ गोरी, फिर ही तुम ठीक होगी। फिर गोरी ठंडी ठंडी रात में नदी के ठंडे पानी में कूद जाती है, तब जाकर उसकी खारिश कम होती है, मगर बाकी की रात अपने घर में ठठर कर गुजारती है।
उसे छोटी चिड़िया ना समझो, वो बहुत सियानी चिड़िया है।
ऐसे गोरी कौवी को सजा मिलती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।